बड़े डिमोटिवेट हो गई थी, मुझे लगा कि ओवुलेशन सिम्टम के ऊपर क्यों वीडियो बनाऊं, थोड़ी और भी कुछ चीज़ें देखती हूँ, लेकिन आपको यकीन नहीं होगा कि मेरे डीमोटिवेशन को मोटिवेशन में सिर्फ एक कमेंट ने बदला है। और वो कमेंट इतना अच्छा था, वो कमेंट मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहती हूँ कि एक हज़ार वीडियोज़ देखने के बाद मैम आपकी वीडियो में समझ में आया कि ओवुलेशन क्या होता है। तो इस बात में मुझे ऐसा एनर्जी देगी कि कि चलो कुछ नहीं, बहुत सारे ऐसे कपल हैं, अगर मैं ये समझूं कि आपको ये समझ में आता है, लेकिन बहुत सारे कपल रेगुलरली विजिट करते हैं चैनल पे, उनको समझ में नहीं आता है कि ओवुलेशन क्या होता है और ओवुलेशन के क्या-क्या बेसिक संकेत होते हैं। तो मैं आपको कुछ अपने पर्सनल एक्सपीरियंस भी बताऊंगी, क्योंकि अपार्ट फ्रॉम जो बुकिश नॉलेज होती है, जो भी गैदर मैंने किया है, लेकिन अपार्ट फ्रॉम जो आपकी प्रैक्टिकल जो थिंग होती है वो भी कई बार आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज दे के जाती है। मैंने खुद अपने बॉडी में बहुत सारे चेंजेस महसूस किए हैं, जैसे कि जब मेरा पीरियड्स आता है उस टाइम पे क्या फीलिंग आती है और जब ओवुलेशन होता है उस टाइम पे मुझे क्या फीलिंग आती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो फीलिंग आती है ओवुलेशन के टाइम पे, जो कि मैंने फील किया है, वो अचानक से ऐसा डिस्चार्ज आना। अचानक से मुझे ऐसा लगेगा कि निचले अंगों में डिस्चार्जेस फील हो रही हैं, जो कि आप लोगों को भी फील होती होगी कहीं ना कहीं। अगर आपके प्राइवेट पार्ट के एरिया में ओवुलेशन के टाइम पे अगर डिस्चार्जेस आ रहे हैं, वो डिस्चार्जेस कई बार क्या होता है, बिल्कुल तरल पदार्थ होती है, हल्की फुल्की आपको डिस्चार्ज आएगी। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा वाटर का डिस्चार्ज हो रहा है, बिल्कुल नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है। हल्की फुल्की आपको वाटर की डिस्चार्ज लगेगी, लेकिन उस डिस्चार्ज में कहीं पर भी कोई फाउल स्मेल नहीं होगा। अगर स्टिल अगर कोई फाउल स्मेल होती है, इसका मतलब कि आपको कुछ इन्फेक्शन है, उस टाइम पे आपको डॉक्टर से विजिट ज़रूर करनी चाहिए। लेकिन बेसिकली जो लोग चैनल पे नए आए हैं उनको मैं अपना इंट्रोडक्शन भी दूंगी, साथ ही साथ ओवुलेशन भी बताऊंगी कि ओवुलेशन क्या होता है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि महिलाओं के शरीर में 14 डेज पे ओवुलेशन होता है, यानी कि उनके शरीर में एक अंडा रिलीज होता है। महिलाओं के पास दो ओवरीज होती हैं और इन दोनों ओवरीज में चाहे तो लेफ्ट साइड से या तो राइट साइड से कभी भी आपको ऑल्टरनेट मंथ में आपके अंडे रिलीज होते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि इस महीने आपके राइट ओवरी से अंडा रिलीज हुआ तो नेक्स्ट मंथ में आपके लेफ्ट ओवरी से अंडा रिलीज होगा। लेकिन ये पूरी तरह से सत्य नहीं है। कई बार होता क्या है कि कई बार आपको राइट से राइट से दो बार भी हो सकता है, लेफ्ट से भी दो बार हो सकता है, तो इसकी फ्रीक्वेंसी बिल्कुल डिफरेंट है। ज़रूरी नहीं है कि ऑल्टरनेट आपके ओवरी से ही हो, लेकिन अंडा रिलीज होगा ये तो बिल्कुल पक्की बात है। क्योंकि अगर महिला अपने प्यूबर्टी से लेके अपने फर्टाइल एज में अगर है, अगर उनकी मेनोपॉज नहीं हुई है, तो उनको तेरहवें चौदहवें दिन पे उनका अंडा शरीर से रिलीज होगा। उस टाइम पे अगर वो मेल के साथ संपर्क में रहती हैं तो प्रेग्नेंट होने के चांसेस बनते हैं। लेकिन ये डिपेंड होता है कि उनकी मेंस्ट्रुएशन साइकिल कैसी है। अगर छोटी साइकिल है आपकी, जल्दी जल्दी पीरियड आ जाते हैं, तो आपके ओवुलेशन का जो टाइम है वो भी छोटा होगा।
अगर आपको लंबे समय पे पीरियड आता है, अगर मान लीजिए कि काफ़ी लंबा टाइम चल रहा है, तो उस टाइम पे आपके ओवुलेशन भी मतलब थोड़ा सा ज़्यादा देर के बाद ही आएंगे। यानी कि पूरा मेंस्ट्रुएशन पीरियड को आपको देखना है। मान लीजिए कि आपकी 28 दिन की साइकिल है तो 13 या 14वें दिन आपका अंडा रिलीज होगा। अगर 40 दिन की साइकिल है तो 20वें दिन या 19वें दिन आपका अंडा रिलीज होगा। उसी तरह से आपको अपने मेंस्ट्रुएशन जो पॉइंट है, अपना जो डेट है, उसके बीच के पॉइंट को आपको देखना है और उसी टाइम पे अगर आप गर्भधारण करना चाहती हैं तो उसी टाइम पे आपको रिलेशन प्लान करना है। लेकिन अब आप समझेंगे कैसे? तो साइंस बहुत ज़्यादा आगे बढ़ चुकी है, आपको पता है कि फॉलिकुलर मॉनिटरिंग होती है या फिर आप ओवुलेशन टेस्ट किट का इस्तेमाल कर सकती हैं। लेकिन जो लोग काफ़ी ज़्यादा फ्रिक्वेंटली अगर बेबी की प्लानिंग कर रहे हैं, काफ़ी लंबे समय से ट्राई कर रहे हैं, तो हर बार फॉलिकुलर मॉनिटरिंग कराना काफ़ी ज़्यादा खर्चीला होता है। आप चाहे तो ओवुलेशन टेस्ट किट का इस्तेमाल कर सकती हैं, वो आपके लिए ईजी पड़ेगा। वो आप उसको लेके आप उसमें जब भी डबल लाइन आती है उस टाइम से ही आपको रिलेशन प्लान करना है। लेकिन बहुत सारी महिलाएं ऐसी भी होती हैं जो कि बार बार ओवुलेशन टेस्ट किट को भी खरीदना नहीं चाहती हैं, तो वो आप कैसे समझेंगी कि शरीर में अंडा रिलीज हुआ है? तो अंडा जो होता है जब रिलीज होता है उस टाइम पे आपका शरीर खुद ही संकेत देता है। जैसे मैंने खुद आपको बताया कि कुछ मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस है, वो हर एक महिलाओं के साथ डिफरेंट डिफरेंट हो सकते हैं, लेकिन 3 से 4 सिम्टम होते हैं जो कि आपको बेसिकली ध्यान में रखनी पड़ती है। अब पहला सिम्टम जो कि मैंने खुद फील किया है वो है बेसिकली डिस्चार्ज। वो डिस्चार्ज जो बिल्कुल चिपचिपे तरह के होते हैं। अगर एग वाइट की कंसिस्टेंसी की बात की जाए तो एग वाइट की कंसिस्टेंसी जैसा आपको डिस्चार्ज आता है। लेकिन मैं अपनी खुद की बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है कि बिल्कुल तरल पदार्थ होती है, जो मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है, तो मैं बिल्कुल समझ जाती हूँ कि इस टाइम पे ओवुलेशन हुआ है। अगर आप प्रेगनेंसी चाहते हैं तो इस टाइम पे रिलेशन प्लान करें, अगर नहीं चाहते हैं तो इन दिनों को आप अवॉइड कर सकते हैं। दूसरी चीज़ क्या होती है कि इसके अंदर आपको कोई भी फाउल स्मेल नहीं होगा, अगर स्मेल है यानी कि इन्फेक्शन है। तीसरी चीज़ क्या होती है कि अगर आपको कई बार क्या होता है कि आपकी लिबिडो भी थोड़ी सी बढ़ी हुई लगती है, आपको लगता है कि हस्बैंड के साथ संपर्क में जाना चाहिए, जो कि एक बिल्कुल नॉर्मल क्राइटेरिया, ऐसा आप उसको ना समझें कि आप इस तरह की भावना रख रहे हैं तो आप में कुछ गलत है, ऐसा कुछ भी गलत नहीं है। अगर आपकी लिबिडो इस टाइम पे बढ़ती है, इसका मतलब कि आपकी बॉडी अंदरूनी तरह से प्रेगनेंसी के लिए रेडी है, इस टाइम पे आपके शरीर में अंडा रिलीज हुआ है। चौथी चीज़ क्या होती है जो कि बहुत सारी महिलाएं फील नहीं करती हैं, महिलाओं का मूड काफ़ी अच्छा होता है, जैसे कि उनको थोड़ा खुशनुमा फील होगा। और इनफैक्ट बहुत सारे रिसर्चेस द्वारा ये पाया गया है कि जिन महिलाओं का ओवुलेशन चल रहा होता है उनके जो वॉइस की जो पतलापन होता है, उनका जो पिच होता है वो काफ़ी कम हो जाता है। Sorry I think pitch high होता है तब जाके वॉइस सुरीली होती है। तो उनकी कंपैरेटिवली अदर जो लेडीज़ होती हैं जिनके ओवुलेशन नहीं हो रहे होते हैं उनके मुकाबले इनको हल्का सा ये डिफरेंस फील होगा। अगर आपको ये सारे डिफरेंसेस इतने ज़्यादा नोटिस नहीं होते हैं, लेकिन डिस्चार्जेस या फिर लिबिडो वाली जो सिम्टम्स होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा आपको प्रोमिनेंट होती हैं, उस हिसाब से आप रिलेशन प्लान कर सकते हैं। और रिलेशन प्लान करना आपको ओवुलेशन के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है।
अब होता क्या है कि बेसिकली बहुत सारे लोग इंतज़ार ये करते हैं कि 13 या 14 डे पे ओवुलेशन होगा, लेकिन जब अगर आप टेस्ट किट का इस्तेमाल नहीं करा रही हैं, फॉलिकुलर मॉनिटरिंग नहीं करा रही हैं, तो आपको 3 से 4 दिन पहले से कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि अंडा पहले भी रिलीज हो सकता है। आपके हार्मोन के ऊपर सारी चीज़ें डिपेंड होती हैं और ओवुलेशन के एक दिन के बाद भी आपको ट्राई ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि अगर मान लीजिए कि 12 घंटे के अंदर अंदर अगर अंडा रिलीज़ हुआ है तो मेल के जो सेल्स होते हैं वो अगर अवेलेबल हैं तो आपकी प्रेगनेंसी जल्दी से जल्दी रुक जाती है। तो ये सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है और होपफुली आज की वीडियो बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेबल रही है, अच्छी तरह से मैंने समझाया है। और उस एक कमेंट के लिए थैंक यू सो मच. आपके कमेंट ही इस तरह के होते हैं जो कि मुझे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करते हैं। तो आप अपने वैल्यूएबल कमेंट मुझे ज़रूर शेयर करिए ताकि मैं और भी सारे वीडियोस बना पाऊँ। Thank you so much for watching Twins My World.